Hello friends, solve with AK में आपका स्वागत है। मैं अमित कुमार। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए आधार कार्ड से रिलेटेड एक टॉपिक लेके आया हूँ, क्योंकि अभी लास्ट जैसे इनकम टैक्स का टाइम चल रहा था तो मेरे माइंड में आया और मेरे काफ़ी सारे क्लाइंट जो हैं उनकी भी समस्या थी कि उनका आधार कार्ड और मोबाइल नंबर लिंक नहीं था। तो आपको पता है कि आजकल आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ओटीपी का सिस्टम होता है और हर जगह आपको ओटीपी की ज़रूरत पड़ती है। कहीं भी अगर आप जैसे इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर रहे हैं, वहाँ आधार कार्ड से वेरीफाइड करते हैं तो वहाँ ओटीपी जाता है। और भी बहुत कुछ है जहाँ पे आपको आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना बहुत ज़रूरी है, बैंक में ज़रूरत होता है। तो अब आपको कई बार होता है कि आपने बहुत पहले आधार कार्ड बनवाया था और आपको पता ही नहीं है कि आपके आधार कार्ड में किसका नंबर लिंक है या नंबर लिंक है भी या नहीं, क्योंकि हम कहते हैं कि यार बहुत पहले बनवाया था तो हमें याद ही नहीं है कि लिंक किया था या नहीं किया था या किसका नंबर दिया हुआ था। कई बार होते हैं जो छोटे बच्चे होते हैं उनके पापा मम्मी का दे देते हैं, रिलेटेड का दे देते हैं। तो ये चेंज करवाना बहुत ज़रूरी है। तो चेंज करवाने से पहले हमें पता करना होगा कि लिंक है या नहीं लिंक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे चेक कर सकते हैं आपका आधार कार्ड लिंक है या नहीं। तो आपको कुछ नहीं करना है, सीधा गूगल क्रोम पे जाना है। ये मैंने सर्कल किया हुआ है, आपको बस जो रेड सर्कल में है उसको फोकस करना है और उसको फॉलो करना है। तो चलिए आप गूगल क्रोम अपने सिस्टम पे या मोबाइल पे कहीं भी ओपन कर लेंगे। उसके बाद उसका एक साइड है unique identification authority of India, या आप U I D A I भी लिख सकते हैं या आधार कार्ड लिख सकते हैं। जैसे ही आप एंटर करेंगे तो ये आपका, ये देखिए ये मैंने प्रॉपर साइड लिख रखा है यहाँ पे, तो आप यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। जैसे ही आप ये डालोगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ये जो आधार कार्ड का ऑफिशियल साइट है ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे लैंग्वेज है, आपको जो भी लैंग्वेज समझ आता है आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे मुझे इंग्लिश और हिंदी समझ है तो मैंने इंग्लिश पे क्लिक किया हुआ है। फिर नेक्स्ट करते हैं। जैसे आप हिंदी इंग्लिश पे या हिंदी किसी भी लैंग्वेज पे क्लिक करेंगे तो इस टाइप से आपको ओपन होगा, बट इसको स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है। उसी को जैसे आप नीचे स्लाइड करके आओगे तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे गेट आधार, आधार सर्विस, तो आपको आधार सर्विस वाले पे फोकस करना है। और आधार सर्विस के नीचे वेरीफाई एंड आधार नंबर, इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हो फिर से एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शन मिलेगा, बट आपको जो चेक आधार वैलिडिटी है उस पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, एक नया इंटरफेस ओपन करके देगा। अब आपको यहाँ पे एंटर आधार नंबर करना है और ये जो कैचअप कोड है ये आपको यहाँ पे डालना है। तो आप अपना आधार कार्ड जो आपका है, आप आधार कार्ड वहाँ पे नंबर डालें। ये देखिए मैंने एक नंबर डाला हुआ है, बाकी थोड़ा सा हाइड कर दिया है मैंने। तो आप भी इस टाइप से अपना आधार कार्ड नंबर डाल दें। जैसे ही आप आधार नंबर अपना डालेंगे और प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, इस हिसाब से आपका एक पेज ओपन हो जाएगा, उस पर लिखा होगा। ये देखिए, ये आपका आधार नंबर जैसे nine zero five last last का डिजिट है मेरे आधार कार्ड का, और ये मोबाइल नंबर का लास्ट में नाइन थ्री टू। तो अब इससे मुझे पता लग जाएगा कि ये नाइन थ्री टू किसका किसका नंबर है लास्ट में और ये किसका नंबर लिंक है। जैसे आपको ज़रूरत है ओटीपी का तो एट ए टाइम आप चेक करके जिसके नंबर में है, जिसका भी नंबर लिंक है उसको कॉल करके आप ओटीपी ले सकते हैं। या अगर आपको पता नहीं लग रहा है किसका नंबर है तो फिर आपको इसी साइड से अपडेट का रिक्वेस्ट डाल के आप चेंज भी कर सकते हैं। उसके लिए भी एक अलग प्रोसेस है, मैं किसी और वीडियो में आपको बताऊंगा। तो फ़िलहाल आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो अगर वीडियो समझ लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, और कुछ कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें कि ये चीज़ मुझे समझ नहीं आया, या कुछ भी जो भी आपको सजेशन हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे सकते हैं। और हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। मैं टैक्स और अकाउंटिंग का आपका सारा टॉपिक क्लियर करवाऊंगा। Thank you, bye bye, take care.